दोस्तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज लेट सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें साथी बेल लाकर बटन को प्रेस करना बलकूर ना भूले ताकि मेरे वीडियो की पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुत सके दोस्तो वेलकम टो मा पानी में हल्दी पॉडर नीबू और शेहर मिलाकर पीने के चमक कारी फायदे दोस्तों ज्यादा तर्फ लोग हल्दी और फिट रहने के लिए डेली सुबह उड़ते ही गम पानी में नीबू और शेहर मिलाकर पीते हैं ऐसा करने से वेट लूज होता है साथी बॉड़ी के विशयले तुत बाहा निकलते हैं और पासेज संबन्दी समस्या दूर होती है और हमाई रोग पेते रुदक चमता मजबूत होती है साथी हमाई तुझा में चमक आती है लगबख हम सभी लोग गम पानी में नीबू मिलाकर पीने के फायदे के बारे में जानते हैं लेकिन क पूरी हम और मिला दे तो इसका जो गुड़ होते हैं और इसके बहुत सारे फायदे होते हैं तो आज की वीडियो में आज आपके साथ इन्ही फैयदों को शेयर करने वाली हों चलिए जानते हल्दी पानी के फायदे हल्दी पाचल को दुरूस्त करता है कई सालों के एदन स या बात साबित हुई कि डेली हल्दी का सेवन करने से पित्त जादा बनता है जिससे खाना आसानी से हज़ाम होता है जिससे आप पेड़ सम्मंदी बीमारी से बचे रहते हैं इसलिए अगर आप पाचन तंद को दुरुस रखना चाहते हैं तो आज ही से अपने दिन की को कम करते हैं इसके अलावा जोड़े के दर्द के लिए भी हल्दी पानी बहुत ही फायदे मंद है इसलिए सुबह की सुर्बाद हल्दी पानी से करिए हल्दी पानी मुटापे को करें दूर कम पानी में नीबू हल्दी पौडर और शेहर मिलाकर पीने से हमारा पाचन दुरुस्त होगा तो हमें हमाई शेहर में अत्रिक चर्वी नहीं जमा होगी जिससे मुटापे से पीट लोगों के लिए याडिंग बेहद उपी होगी है हल्दी पानी दिमाग को करें हल्दी पौडर दिमाग के लिए बहुत ही अच्छा होता है अगर आप डेली सुबह के पानी में नीबू हल्दी पौडर और शेहर मिलाकर पीते तो आपके दिमाग के लिए बहुत ही अच्छा रहता है पूले की बिमारी जिन लोगों को है वो नेमेट इस चीज का सेवन करें हल्दी पानी लीबर के लिए हल्दी का पानी विश्यले चीजों से आपके लिवर की रचा करता है और खराब लीबर सेल्स को दुबारा ठीक करने में मदद करता है इसके अलावा या पित्याशे के काम को ठीक करने में मदद करता है अगर आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आए हो अगर आज का वीडियो आपको पसंद है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक